हेलो ऑल, वेलकम है आप सबका इस सेशन में। आज हम बात करेंगे CSS के बारे में। CSS क्या होता है, फुल फॉर्म इसकी होती है कास्केडिंग स्टाइल शीट्स। और इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आपने HTML का इंट्रोडक्शन नहीं लिया है तो HTML का इंट्रोडक्शन ले लीजिए और उसके बाद आप वापस CSS स्टार्ट करेंगे। तो हम जैसे वेब डिज़ाइनिंग के लिए या वेब वेबसाइट्स बनाने के लिए HTML लैंग्वेज का यूज़ करते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले जब आपकी जब वेबसाइट्स बननी शुरू हुई तो, तो HTML लैंग्वेज ही आपकी अवेलेबल थी उस टाइम पर। और उस टाइम उसके बाद हमने कुछ टाइम के बाद या काफ़ी टाइम के बाद CSS इंट्रोड्यूस की थी उसकी आपकी कह सकते हैं कि इफेक्टिवनेस को इंक्रीज करने के लिए। तो एग्जैक्टली है क्या, सबसे पहले ये डिस्कस करते हैं CSS होता क्या है। CSS एक तरह से कह सकते हैं एक तरह की लैंग्वेज है, एक फॉर्मेट है, एक्सटेंशन है आपके HTML का, और जिसमें आपका जो कह सकते हैं कि एक ऐसा कोड होता है जिसमें हम अपनी वेबसाइट का जो डिज़ाइन होता है या लेआउट होता है या व्यू कह सकते हैं उसको हम अलग से रखते हैं। यानी कि जो वेबसाइट के कंटेंट हैं वो अलग रखे जाते हैं और आपका जो डिज़ाइन है वो CSS फाइल में अलग मेंटेन किया जाता है। यानी कि HTML के अंदर पहले क्या होता था, डिज़ाइन भी, यानी कि आपका जो कंटेंट है कोई जो भी है वो किस तरीके से, उसका कलर क्या रहेगा, उसका साइज क्या रहेगा, उसकी फॉर्मेटिंग क्या रहेगी, वो सब HTML ही मैनेज करता था। तो वहाँ से वो मैनेजमेंट निकाल के अलग से एक लैंग्वेज बना दी, एक फॉर्मेट बना दिया जिसे CSS कहा गया, कास्केडिंग स्टाइल शीट या सिंपल स्टाइल शीट कहा गया। तो यहाँ पर हमारे पास स्टाइल शीट में कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं जो हम नेक्स्ट जो है पार्ट में देखेंगे। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि हम CSS को क्यों यूज करते हैं। तो सबसे बड़ा रीजन जो है वो मैंने बताया आपको कि इसमें हमारा जो सबसे बड़ा रीजन है वो यही है कि ये सेपरेट कर देता है आपकी वेबसाइट के कंटेंट या स्ट्रक्चर को उसके व्यू, प्रेजेंटेशन या लेआउट से। बेटर मैनेजेबिलिटी हो जाती है इसकी वजह से और हम जो काफ़ी कोड जो है वो रीयूज भी कर पाते हैं। इसको हम इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि हमारे पास एक पहले जो था, हमारी सेम वेबसाइट के अंदर कंटेंट और डिज़ाइन दोनों एक ही जगह मैनेज हो रहे थे, तो मैनेजेबिलिटी थोड़ी मुश्किल थी। उसमें हमने उसको सेपरेट सेपरेट कर दिया, कंटेंट अलग मैनेज होने लगा हमारा, जो HTML है उसके अंदर सिर्फ हम कंटेंट मैनेज करते थे और डिज़ाइन को हम अलग से मैनेज करने लगे CSS के थ्रू। तो यहाँ पर डिज़ाइन में कोई चेंजेस करने हैं तो वो डिज़ाइन में चेंज करेंगे CSS के अंदर, और कंटेंट में चेंज करने हैं तो सिर्फ कंटेंट में चेंज होगा। यानी अगर एक चीज़ को चेंज करेंगे तो उसका इफेक्ट दूसरे पर नहीं पड़ेगा। यानी अगर मैं डिज़ाइन चेंज करता हूँ तो मुझे कंटेंट छेड़ने की जरूरत नहीं है, और कंटेंट चेंज करता हूँ तो डिज़ाइन को मुझे कोई भी अपडेट करने की जरूरत नहीं है, वो एक जगह से अपने आप हो जाएगा। दूसरा इसका बेनिफिट ये भी है कि एक बार मैंने सपोज कीजिए डिज़ाइन बना लिया या लेआउट मैंने तैयार कर लिया, तो मैं उसे मल्टीपल पेजेस पर एक साथ कॉल कर सकता हूँ। मुझे सबके लिए वो अलग-अलग से बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो सभी मल्टीपल पेजेस पर एक साथ अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पर ये कोड रीयूज भी हो जाता है मल्टीपल पेजेस में। तो ये इसके बेनिफिट्स हैं। इसके बाद अगर हम बात करें, तीन तरह से इसको इम्प्लीमेंट करते हैं। इसको समझने के लिए हम ये कह सकते हैं एक इनलाइन स्टाइल शीट होता है। इनलाइन स्टाइल शीट में हम इस सिंपली अपने बॉडी के अंदर जैसे हम जो है आपका H2 के अंदर हम डायरेक्टली बता सकते हैं कि कलर हमें क्या लेना है, ब्लू या फ़ॉन्ट साइज़ क्या लेना है। इसका फॉर्मेट थोड़ा सा अलग होता है। बाकी हम जहाँ पर इसको अप्लाई करना चाहते हैं डायरेक्टली वहीं अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हमारा इनलाइन स्टाइल शीट कहलाता है, जहाँ पर हम एग्जैक्टली जिस जगह हमें चाहिए हमारे कोड के अंदर हम एग्जैक्टली वहीं पर अपनी फॉर्मेटिंग अप्लाई कर रहे हैं। तो ये हमारा इनलाइन स्टाइल शीट होता है। ये हम सबसे कम यूज करते हैं बट यूज कर सकते हैं। बुक में जाने से पहले एक बार और देख लेते हैं internal style sheet. Internal style sheet के अंदर हमारे पास हम इसको हेड टैग के अंदर स्टाइल टैग लगाते हैं और उसके अंदर हम अपने जो भी हमें डिफाइन करना है वो हम यहाँ डिफाइन करते हैं। तीसरा हमारे पास एक्सटर्नल स्टाइल शीट होता है। एक्सटर्नल स्टाइल शीट में हम HTML document अलग मैनेज करते हैं और जो आपकी CSS होती है, ये जो आपकी स्टाइल शीट फाइल होती है वो अलग से एक डॉट CSS file में मेंटेन करके रखा जाता है और उसके अंदर यहाँ पर HTML file के अंदर इसको कॉल कर लेते हैं। ये कोड हो सकता है अभी आपको समझ में नहीं आ रहा है, मैं इसको भी क्लियर करूंगा कैसे हम इसको यूज करते हैं, इसका सिंटेक्स क्या होता है। उससे पहले एक बार बुक में चेक कर लेते हैं बुक में क्या दिया हुआ है। बुक में आपका इंट्रोडक्शन दिया हुआ है कि कास्केडिंग स्टाइल शीट जो है वो आपका एक स्टैंडर्ड बना दिया गया डब्ल्यू थ्री सी के थ्रू, और उन्होंने बताया कि हम जितनी भी डिजाइनिंग वगैरह है वो अब CSS से ही मैनेज करेंगे, HTML tags में हम सिर्फ कंटेंट मैनेज करेंगे। तो इसमें हमारे पास जो है इसके फॉर्मेट के अंदर एक आपकी कुछ कह सकते हैं प्रॉपर्टीज होती हैं और उनकी कुछ वैल्यूज होती हैं जो कि आपकी सेपरेट होती हैं कॉलन से, और हर प्रॉपर्टी वैल्यू पेयर के बाद एक सेमीकॉलन हम लगाते हैं। ये हम नेक्स्ट एग्जांपल में देखेंगे। इसके एडवांटेजेस जो मैंने बताए थे वो एक बार दोबारा देख लेते हैं। CSS जो है वो आपका टाइम बचा बचाता है, इससे टाइम बचता है हमारा, बार बार हमें कोड नहीं लिखना पड़ता, आपकी लोडिंग भी फास्ट हो जाती है, पेज फास्ट लोड होता है, मेंटेनेंस आसान हो जाती है। हमें एक ही डिज़ाइन मैनेज करना है तो डिज़ाइन मैनेज करेंगे, कंटेंट चेंज करने हैं तो कंटेंट मॉडिफाई या अपडेट करेंगे, तो मेंटेनेंस ईजी हो गई। सुपर स्टाइल तो H T M L, H T M L में बहुत सारे डिजाइनिंग ऑप्शंस नहीं थे, जब CSS बाद में इंट्रोड्यूस किया गया तो उसमें काफ़ी सारे डिजाइनिंग के ऑप्शंस दिए गए जो एडवांस कह सकते हैं या बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स उसमें इंट्रोड्यूस किए गए। आज भी जो है उसमें बहुत सारी अपडेट्स हो रही हैं day by day. Multiple device compatibility, यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन है कि हम अलग अलग डिवाइसेस के लिए भी जो है कोड लिख सकते हैं या हम डिज़ाइन मैनेज कर सकते हैं। जैसा डिवाइस होगा वो उसके अकॉर्डिंग अपने आप को जो है मैनेज कर लेता है। हम टैबलेट के लिए, मोबाइल मोबाइल डिवाइस के लिए या लैपटॉप डेस्कटॉप के लिए, सब स्क्रीन्स के लिए एक सिंगल कोड लिख सकते हैं, वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर लेता है उसको। ग्लोबल वेब स्टैंडर्ड है, यानी कि जो जितने भी आपके ब्राउजर्स वगैरह हैं वो सब उसको अब सपोर्ट करते हैं।
एग्ज़ाम्पल के लिए देखिए देखिए जो मैं अभी आपको दिखा रहा था इससे पहले वाले में स्लाइड्स के अंदर कि यहाँ पर मेरे पास फ़ॉन्ट टैग का यूज़ किया जाता है, फ़ॉन्ट टैग। ये एक पैराग्राफ है, उसके अंदर मैं फ़ॉन्ट टैग यूज़ कर रहा हूँ और फ़ॉन्ट टैग के अंदर मैं डिफाइन कर रहा हूँ कि कलर मेरा जो है वो ग्रीन होना चाहिए और साइज़ उसका फाइव होना चाहिए। तो इसी ही चीज़ को हम ऐसे ना मैनेज करके अब जो मैनेज करते हैं वो हम मैनेज करते हैं स्टाइल के थ्रू। तो यहाँ पर वही चीज़ मेरे पी टैग के अंदर आ गई, स्टाइल के अंदर मैंने बता दिया कि कलर मेरा ग्रीन रहेगा और फ़ॉन्ट का साइज़ मेरा 24 पिक्सल रहेगा। तो यहाँ पर डिफाइन करने का तरीका चेंज हो गया। जहाँ इक्वल्स टू था यहाँ पर, इक्वल्स टू की जगह यहाँ पर कॉलन आ गया और कुछ नेम्स में भी डिफरेंस आया है। और लास्ट में यहाँ पर जैसे यहाँ कुछ भी जो है एक तरह से क्या टर्मिनेशन नहीं था, या दो प्रॉपर्टीज़ को डिफरेंशिएट करने के लिए बीच में एक सेमीकोलन है। तो हम जितनी चाहें उतनी प्रॉपर्टीज़ यहाँ डिफाइन कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें हम तीन तरीके से मैंने बताया जैसे कि मैनेज कर सकते हैं एक्सटर्नल स्टाइल शीट, जिसमें हम अलग से एक dot C S S file maintain करते हैं, सेपरेट सी एस एस फ़ाइल, और इंटरनल सी एस एस जिसमें हम स्टाइल टैग यूज़ करते हैं बॉडी टैग के अंदर हेडर सेक्शन में लगाते हैं ये, और इनलाइन स्टाइल में हम जहाँ पर हमें ज़रूरत होती है डायरेक्टली हम वहीं पर अप्लाई कर देते हैं। तो नेक्स्ट इस वीडियो में हम एक एक करके देखेंगे कि एक्सटर्नल स्टाइल शीट कैसे मैनेज होती है, इंटरनल स्टाइल शीट कैसे मैनेज होती है और इनलाइन स्टाइल शीट कैसे मैनेज की जाती है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much.